कोशी में आज के डॉट इन पैतलोजी लेब का आरे नगर में सुभारम हुआ ये पैतलोजी लेब छेत्र के सभी लेब टेस्ट के लिए सक्षम है जिसमें हर प्रका के टेस्टों की सुभदा है और घर से फ्री सेंपल कलेक्शन की भी सुभदा प्रधान की जाएगी ये प्रयोग्शाला ISO प्राप्त है इस पैतलोजी संग के संस्था पर डॉक्तर रुची गुप्ता ने कहा कि स्वास्त के देखवाल की बरतिमा के कारण भारत में डाग्नोस्टिक छेत्र में भारी वद्धी होने वाली है और असी प्रस्षर से अधेग मामले में पैतलोजिकल परणाम के उप्चार के लिए निर्ने लेने में मैंस पूर भूम का अधा करते हैं डॉक्तर गुप्ता ने कहा कि छोटे गाहों और कस्वों में पैतलोजी और प्रयुक्षाला की काफी कमी है सुच्छी गुप्ता मैं आज आज आपने जो का लेटा उप्धान हुआ है तो क्या सुप्टाइम अली की सारे टेस्ट यहां पर किये जाएंगे और हमेटालोजी के भी हैं सीबीसी हो गया किड्नी और लिवर फंक्शन हो गया और यूरिन टेस्ट हो गए बाकि जो बड़ यहां पर आपका जो सेंटर है आप डिफरेंट क्या देंगे इसके आप उच्छा आप तो अइम लेकिया है यहां पर जो सबसे बड़ी मुझे लगता है कि यहां पर क्वालिटी लोगों को वो क्वालिटी और रिपोर्ट्स टाइम ली उनको मिले वो बहुत जरूरी है क्य आपने डिफरेंट क्या आपके सेंटर में ओर बुड़ी है ट्रांसपरेंसी है लोग अपना देख सकते हैं पूँच सकते हैं स्टाफ बहुत अच्छा है मशीन बहुत अच्छी है सारी लेटेस मशीन आपकी लगाई गई है और ऑटोमेटेड मशीन है सारे टेस्स प्रवा इसी कला में लैब खोले का एक सबसे बड़ा एडवांटेज जो लोकल लोगों को मिलेगा कि कोई 50 से 60 किलोमेटर की रेडियस में यहां कोई भी लैब नहीं है अभी तक जितने भी हैं कलेक्शन सेंटर हैं और कई वर लोगों को होता है कि जब बीमारी जादा हो कुछ तकल करना पड़ता है वो कॉलिटी रिपोर्ट आपके कोसी कला और इसके 50-60 किलोमेटर रेडियस में सेम डे रिपोर्ट आपको मिल जाएगी इमर्जेंसी में हम यह कोशिश करें हैं कि अगर आत में भी चलानी पड़े सुभह अर्ली वार्निंग रिपोर्ट देना है कहीं हमने यह भी कोशिश किया है कि हमारा मॉडल यही है कि हम कोई मेट्रो पॉलिटन सिटी में अभी नहीं जा रहे हैं तो टीर 2, टीर 3 सिटी में ही हम सारे लैब अभी 30 लैब कोरने जा रहे हैं तो उसमें हमने ऐसा रखा है कि शुल्क जो है बाकी स्टैंडर्ड लैब विद क हम उससे कम से कम 10 से 20 परसंट कम ही रखेंगे जो लोगों के लिए अफ़र्डबल है